नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं ज्योतिष प्रेमियों के लिए ज्योतिष से संबंधित एक अत्यंत विचारणीय महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर। प्रश्न है, नीच के ग्रह का नीच भंग होता है तो क्या उच्च के ग्रह का उच्चत्व भंग होता है? यह प्रश्न कमेंट में किसी दर्शक ने किया था। प्रश्न छोटा परंतु इसका जवाब गहरा। मैं चाहता तो इसे राशिफल में भी इसका जवाब दे सकता था, लेकिन बहुत सारे दर्शकों को बिना बोर्ड पर समझाए इसका जवाब समझ में नहीं आता और फिर इसे ज्योतिषीय और आध्यात्मिक दोनों ही ढंग से समझना अत्यंत आवश्यक था। फलतः एक छोटे से प्रश्न ने कार्यक्रम का रूप ले लिया। प्रिय दर्शकों, वैसे तो आज फलित ज्योतिष सीखने के क्रम में मुझे पांचवा भाग लेकर के आना था और आज भावों के बारे में मुझे आपको बताना था, लेकिन आज मैं इस कार्यक्रम को लेकर के आप सबके सम्मुख उपस्थित हो गया हूं। आशा है कल आप सभी भावों को समझेंगे। फलित ज्योतिष सीखने के क्रम में मेरे दूसरे चैनल पर प्राच्य ज्योतिष विज्ञान, उस चैनल पर आप पांचवा भाग देखेंगे जहां मैं भावों के बारे में बताऊंगा और भावों से कैसे किसी विषय के बारे में विचार किया जाता है इसके बारे में आपको बताऊंगा। लेकिन आज इस विषय की ओर चलते हैं, इस प्रश्न की ओर चलते हैं। जब नीच के ग्रह का नीचत्व भंग होता है तो क्या उच्च के ग्रह का उच्चत्व भंग होगा? अब प्रश्न यह है कि सिक्के का एक पहलू कभी नहीं हो सकता, अर्थात नीच भंग हो रहा है तो उच्चत्व भी भंग होना चाहिए। एक पक्ष कभी नहीं हो सकता, पक्ष दोनों होंगे। अब अगर आप देखें तो इस पक्ष पर यानी उच्चत्व भंग वाले पक्ष पर बहुतायत चर्चा आपको नहीं मिलेगी, लेकिन जैसा मैंने कहा कि ज्योतिषीय दृष्टिकोण से इसको समझना तो ठीक है, लेकिन इसका एक आध्यात्मिक पक्ष है, उसे आपको समझना होगा। पहले यह जानिए कि नीच भंग हो रहा है तो राजयोग बन जा रहा है। अर्थात अगर आध्यात्मिक पक्ष देखें तो अगर कोई पतित हो, नीचे गिरा हुआ हो, तो वो ऊपर जाने पर श्रेष्ठ हो जाता है, इसमें कहीं कोई संशय नहीं। विकल्प जो नीचे है उसके पास उपलब्ध है, उदाहरण से कोई जन्म लिया 10 साल का बच्चा, 15 साल का बच्चा, 20 साल का युवा संन्यास तो ले सकता है, लेकिन संन्यास लिया हुआ व्यक्ति फिर गृहस्थाश्रम में कभी नहीं आ सकता। यानी नीचत्व भंग हुआ तो उच्चत्व की प्राप्ति होगी, इसमें कहीं कोई संशय नहीं। कोई व्यक्ति गृहस्थ आश्रम में था, वो संन्यास जैसे उच्चत्व वाली स्थिति में जा सकता है। गृहस्थ आश्रम रूपी जो माया मोह है, अगर वो भंग हो जाए तो वो संन्यास रूपी उच्चत्व को प्राप्त कर सकता है, एक अच्छी स्थिति को प्राप्त कर सकता है। सीधी सी बात है, नीच भंग का अर्थ मैंने बताया कि राजयोग का अर्थ यही है कि नीचत्व रूपी आवरण हट जाए तो यह अपने आप में राजयोग है। लेकिन उच्चत्व पर पहुंचा, अगर उसका उच्चत्व भंग हो जाए तो वो सीधा पतित हो जाएगा, यानी उसके लिए कहीं अब कोई और माध्यम नहीं बचता, अर्थात उच्चत्व भंग भी होता है। और इसका मतलब है कि जिस ग्रह का उच्चत्व भंग हो वो बहुत श्रेष्ठ परिणाम देने में सक्षम नहीं रह जाएगा। यानी देखने में तो हमें कुंडली में वो ग्रह उच्च का दिखाई पड़ रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं उच्चत्व भंग होने के कारण वो अपना श्रेष्ठ परिणाम खो दे रहा है। अब इसे मैं बोर्ड पर समझा रहा हूं। आध्यात्मिक पक्ष आपने समझ लिया, ये हमारे वर्णाश्रमों में व्यवस्था है, जहां आप जन्म लेते ही ब्रह्मचर्य, जैसे आपका यज्ञोपवीत हुआ वहां से ब्रह्मचर्य, और ब्रह्मचर्य के बाद अंत में संन्यास होता है। तो आप सीधा सीधा संन्यास ले सकते हैं, ब्रह्मचर्य यज्ञोपवीत के बाद ब्रह्मचर्य और ब्रह्मचर्य से संन्यास। लेकिन ब्रह्मचर्य से गृहस्थाश्रम में आप जा सकते हैं, संन्यास से गृहस्थाश्रम में आप नहीं आ सकते हैं, नहीं आ सकते, क्योंकि यहां पर आने पर आप पतित हो जाएंगे। ये रूल है, ये नियम है। अब इसको समझिए, आज इस विषय को समझाता हूं। अब मैं बोर्ड पर उदाहरण से समझिए। मैं सबसे पहले एक ग्रह को ले लेता हूं और उस ग्रह से आपको मैं समझाता हूं। यहां पर एक सूत्र शनि और मंगल के मामले में थोड़ा अलग जरूर होता है, लेकिन मैं आपको यहां भी समझा देता हूं। उदाहरण से समझिए कि मंगल कहां पर उच्च के होते हैं, तो मंगल मकर राशि में उच्च के होते हैं। मंगल मकर राशि में उच्च के होते हैं। अब मान लीजिए कि मंगल का उच्चत्व भंग हो, मंगल का उच्चत्व भंग हो, तो यह उच्चत्व भंग दो तीन प्रकार से होगा, लेकिन जो पहला प्रकार है वो विचारणीय है। अगर शनिदेव मंगल की राशि में बैठे तो वो नीच के होते हैं, समझिए इस चीज को। इसलिए मैंने कहा मंगल में थोड़ा अलग हो जाएगा, लेकिन बाकी जगहों पर आप और आसानी से समझेंगे, इसलिए इसको बोर्ड की आवश्यकता थी। अब उच्च का यह मंगल है, उच्च का मंगल सर्वाधिक श्रेष्ठ स्थिति का ग्रह हुआ, सबसे बढ़िया प्रभाव देने वाला ग्रह हुआ। लेकिन अगर शनिदेव नीच राशि में हो जाएं तो क्या मंगल उच्चत्व का प्रभाव दे सकेंगे? जवाब है नहीं। इसके बारे में आपने पूर्व में जाना है कि नीचत्व भंग में भी यह सूत्र लागू होता है कि जिस घर में ग्रह नीच का हो रहा है, अगर वो केंद्र का हो, उच्च का हो, बली हो, तो नीच नीच वाले ग्रह का नीचत्व भंग हो जाता है। इस तरह से और भी आपने मेरे ज्योतिषीय कार्यक्रमों में सूत्र सुना कि कुंडली में कोई ग्रह बली हो, परंतु जिस राशि में वो बलवान हो रहा है उस राशि का राशिपति अगर कमजोर हो जाए, नीच का हो जाए, तो बलवान ग्रह अपना प्रभाव खो देता है। वैसे ही उच्च का ग्रह अत्यंत बली है, लेकिन शनिदेव के नीच राशि में हो जाने के कारण यह अपना प्रभाव खोएगा। मंगल और शनि में बस इतना ही अंतर है कि यहां पर परिवर्तन वाली स्थिति आ जाने के कारण निसंदेह इसमें कहीं कोई संशय नहीं कि यह मंगल अब सर्वश्रेष्ठतम उच्चत्व का प्रभाव नहीं दे पाएंगे, इसमें कहीं कोई संशय नहीं। लेकिन हां, यह परिवर्तन हो जाने के कारण बहुत हद तक इस मामले में प्रभाव बचा रहता है। लेकिन अगर कहीं और किसी ग्रह की हम बात कर लें, उदाहरणार्थ उदाहरणार्थ अगर हम बात कर लेते हैं, चलिए चंद्रमा की हम बात कर लेते हैं, दूसरा नंबर पहले मंगल की हमने बात की, या सूर्य की बात कर लेते हैं। सूर्य के बारे में आप समझ लीजिए। चलिए, सूर्य मेष राशि में उच्च के होते हैं। अब मेष राशि का स्वामी मंगल, वो अगर कर्क राशि में जाकर के बैठ जाए, नीच का हो जाए, तो निसंदेह ये जो सूर्य आप उच्च के देख रहे हैं, ये केवल दिखाई पड़ रहे हैं कुंडली में उच्च के, लेकिन ये उच्च के समान फल देने की स्थिति में नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं इनका उच्चत्व भंग हुआ। उच्चत्व भंग हुआ कारण क्योंकि जिसकी राशि में बैठे हैं उस राशि का राशिपति नीच राशि में जाकर के बैठा है। तो सवाल उठता है कि क्या नीच राशि में ही जाकर के बैठने से उच्चत्व भंग होगा या और भी कोई कारण हो सकता है? निसंदेह हो सकता है। जिस भी राशि में ग्रह उच्च का होकर के बैठा है, अगर उस राशि का राशिपति, क्योंकि यह हमेशा आपको याद रखना है कि उच्च का ग्रह कुंडली में सर्वाधिक बली होता है। नोट करिए, उच्च का ग्रह कुंडली में सर्वाधिक बलवान अवस्था का ग्रह होता है, यही अंतिम स्थिति है ग्रह के सबसे बलाबल की। अब वो जिस राशि में उच्च का हुआ है उस राशिपति का मजबूत होना भी अत्यंत आवश्यक है, तभी उच्च का ग्रह अपना सर्वोत्तम फल दे पाएगा। अब अगर मंगल नीच के नहीं भी हैं, लेकिन मंगल पूरी तरह पीड़ित हो जाएं, दूषित हो जाएं, पापग्रह से दृष्ट अथवा युक्त हो जाएं, राहु के साथ हो जाएं, अस्त अथवा मृत हो जाएं, अस्त तो खैर साथी होंगे उनके, लेकिन मृत हो जाएं, अस्त शब्द गलत बोला मैंने, मृत हो जाएं, तब तब भी इनका उच्चत्व भंग होगा। अर्थात इनके उच्च का जो प्रभाव, उच्चत्व भंग का अर्थ क्या हुआ? जो उच्चत्व का प्रभाव मिलना चाहिए जातक को, वो कतई प्राप्त नहीं हो सकता। उच्चत्व का प्रभाव 100 में से 100 है। नोट करिए, उच्चत्व के प्रभाव का मतलब हुआ 100 में से 100 अंक, 100 में से 100 अंक। और अगर उच्चत्व का प्रभाव कमजोर पड़ता है और 100 में से 70 अंक हो जाते हैं, 60 अंक हो जाते हैं, तो सीधी सी बात है पूर्ण अंक आपको प्राप्त नहीं हुए, अर्थात भंग हुआ ये योग। जब उच्च का कोई ग्रह होता है वो 100 में से 100 अंक लेकर के होता है रिजल्ट देने वाला, लेकिन जब भंग होगा तो 60-70 स्थिति पर निर्भर करेगा। अगर नीच राशि में है तो निसंदेह बहुत कमजोर हो जाएगा, पीड़ित है तो वो कमी आपको खुद अनुमान लगाना होगा कि किस अवस्था में उस राशि का राशिपति है। अब वहीं एक और विचारणीय तथ्य है कि मान लिया जाए कि कोई ग्रह उच्च का है और वो उच्च का ग्रह पापक ग्रह से दृष्ट या खुद कमजोर हो जाए, उच्च राशि में है परंतु कमजोर हो जाए, जैसे उच्च के राशि में तो बैठा है परंतु मृत अवस्था में है, अस्त सूर्य नहीं होते लेकिन बाकी के ग्रह होते हैं, वो मृत हो वो अस्त हो, तब भी कहीं ना कहीं उच्चत्व भंग ही एक तरह से होगा, क्योंकि वो उच्च राशि में 100% प्रभाव देने के लिए बैठा है, लेकिन उसके उच्चत्व भंग होने के कारण रिजल्ट में कमी आएगी। अब एक और सूत्र यहां लागू करिए, जैसे नीच भंग होना विकल्प है, नोट, नीच भंग होना विकल्प है, यानी कि किसी ग्रह का नीच भंग हो जाए तो वो चाहे कितना भी बेहतर विकल्प से नीच भंग हुआ हो, कहीं ना कहीं उसका संपूर्ण प्रभाव देखने में नहीं आएगा। और उदाहरण से मैंने कई बार इसका जवाब दिया, उदाहरणार्थ कि अगर किसी की कुंडली में बुध नीच के हैं और नीचत्व भंग हुआ है विकल्प से, तो उस जातक में तब भी कहीं ना कहीं दांतों से संबंधित परेशानी और भी कई पुरुषों वाली समस्याएं उसको होने लगना, या फिर वाणी से संबंधित परेशानी, त्वचाजन्य रोग की शिकायत इत्यादि उसको रहेगी। भंग हुआ है नीचत्व लेकिन विकल्प से। अब उसी तरह से उच्चत्व में यह प्लस पॉइंट होता है कि उदाहरण से समझिए कि कोई व्यक्ति सन्यासी था, अब यहां आध्यात्म लगा करके आप समझ सकेंगे कि कोई व्यक्ति सन्यासी था लेकिन मन भटक जाने के कारण, गलत संगति के कारण या किसी और प्रारब्ध की कमी के कारण अगर वो गृहस्थ आश्रम में चला आता है, नोट करिए कि अगर वो गृहस्थ आश्रम में चला आ जा, आता है तो क्या वो आम गृहस्थ आश्रमियों की तरह हो जाएगा? जवाब है ना, कभी नहीं। निसंदेह वो पतित तो हुआ, सन्यास छोड़ के गृहस्थ में आया, पतित हुआ शत प्रतिशत, लेकिन वो आम गृहस्थ आश्रमियों के समान व्यवहार करने वाला, केवल खाना और सोना, मलमूत्र त्याग करना, इसी में उसकी जिंदगी नहीं बीतेगी। उसके जीवन काल में तब भी कहीं ना कहीं किसी कोने में राम नाम बाकी होगा, क्योंकि उसने बाकी का समय सन्यास में बिताया है। अब किसी कारण से उसका सन्यास यानी वो पतित हुआ है, तो इसका यह मतलब कतई नहीं है कि वो पूरी तरह से आम व्यक्तियों की तरह बन जाएगा। तो ये ध्यान रखिए कि उच्चत्व भंग होने में एक प्लस पॉइंट होता है कि ग्रह का रिजल्ट होता है, यानी वो तत्व। उदाहरणार्थ अगर सूर्य का उच्चत्व भंग हुआ है तो आप ये कतई मत समझिए कि आपका आत्मविश्वास आम लोगों की तरह जीरो पहुंच जाएगा, कभी नहीं। आपका आत्मविश्वास जीरो आम लोगों की तरह कभी नहीं होगा। आपके आत्मविश्वास में आम लोगों की अपेक्षा जिनकी कुंडली में सूर्य आम अवस्था में है उनसे कहीं ज्यादा बलवान आपका आत्मविश्वास होगा, इसमें कोई डाउट नहीं। तो याद रखिए कि केवल ग्रहों का नीचत्व भंग नहीं, वरन उच्चत्व भंग भी होता है। आशा करता हूं इस विषय को आपने समझ लिया। एक और दर्शक का प्रश्न था जो विचारणीय था और उस पर मैंने जब मंथन किया तो बड़ा जबरदस्त जवाब निकल करके आया। और प्रश्न था कि आप कह रहे हैं कि ग्रह नीचाभिलाषी हो रहे हैं, ग्रह नीचाभिलाषी हो रहे हैं, तो क्या देव गुरु बृहस्पति भी नीचाभिलाषी हो सकते हैं? नोट करिए, बढ़िया प्रश्न था ये। क्या देव गुरु बृहस्पति भी नीचाभिलाषी हो सकते हैं? क्योंकि धनु राशि के बाद अगली राशि मकर राशि होती है और मकर राशि में देव गुरु बृहस्पति नीच के होते हैं, तो क्या हम कहेंगे कि देव गुरु बृहस्पति नीचाभिलाषी हैं धनु राशि में? बढ़िया प्रश्न था। सौ सामान्य ऐसी बातों से एक शानदार प्रश्न काम कर जाता है। जी हां, बहुत गंभीर प्रश्न था ये। यहां केवल और केवल एक ही चश्मा काम आएगा, आध्यात्म का चश्मा। गुरु कभी नीच के अभिलाषी हो ही नहीं सकते। गुरु कभी नीच के अभिलाषी हो ही नहीं सकते। असंभव है गुरु का नीच का अभिलाषी होना। वो गुरु इसीलिए है, गुरुता भारीपन, क्योंकि वो नीच से ऊपर स्थिति में है। तो गुरु का नीच का अभिलाषी संभव ही नहीं है। गुरु नीच का अभिलाषी नहीं होता। इसके और भी तर्क मैंने पूर्व में इतने सारे बताए हैं कि क्यों पांच अंश तक ही वो, जहां तक वो मृत रहते हैं वहीं तक नीच के होते हैं, क्योंकि गुरु न कभी नीच होता है। गुरु ज्ञान है, ज्ञान न तो कभी नीच न उच्च, वो सदैव एक समान स्थिति में होता है। तो गुरु कभी नीच के अभिलाषी नहीं हो सकते। मन नीच का अभिलाषी हो सकता है, राजा नीच का अभिलाषी हो सकता है, सेनापति नीच का अभिलाषी हो सकता है, युवराज नीच का अभिलाषी हो सकता है, एक सेवक नीच का अभिलाषी हो सकता है, लेकिन गुरु नीच का अभिलाषी नहीं होता। वो नीच का अभिलाषी हो ही नहीं सकता। वो सदैव उच्च का अभिलाषी होता है, क्योंकि इसीलिए गुरु का अर्थ ही है गुरुता, भारीपन। वो नीच का अभिलाषी नहीं होता। ये दोनों के दोनों सूत्र ज्योतिष प्रेमियों के काम के हैं। आशा करता हूं बाकी ग्रहों के बारे में आप समझ गए होंगे। मुझे जब बताना था वो विषय मैंने आपको समझा दिया है और आप लगभग लगभग आध्यात्म के दृष्टिकोण से आपने इसको समझ लिया होगा। तो ये दोनों ही सूत्र आपको ध्यान में रखना चाहिए कि उच्च भी भंग होता है और गुरु नीचाभिलाषी नहीं होते। तो प्रिय दर्शकों, कल मुलाकात होगी मेरे दूसरे चैनल पर, जहां मैं लेकर के आऊंगा भाव। हर भाव के बारे में हम विचार वहां करेंगे।
हर भाव के बारे में विचार करेंगे कि अगर कुंडली में इस भाव को द्वितीय भाव धन भाव कहते हैं तो यहां मुख का विचार होता है, तो यहीं से दांत का विचार होगा और मुख और दांत जहां है वहीं से खाने का विचार होगा। तो कैसे लक्षणावृत्ति लगाई जाती है वो मैं आपको बताऊंगा कल अपने दूसरे चैनल पर। आज के लिए बस इतना ही, और इस विषय को समझ करके आपने आनंद अवश्य प्राप्त किया होगा। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।